हमने आपसे बोला था कि आज के दिन हम आपको आपका जो सिलेबस है, जो मेन सिलेबस है, उसके अंदर हम एंटर करवाएंगे, लेकिन अपकमिंग वीक में जो नेक्स्ट वीक है इसमें हम आपको देंगे और ग्रुप सभी लोग देखते रहिएगा। ग्रुप में आपको एक एक इन्फॉर्मेशन हम देते रहेंगे लगातार कि कैसे कैसे सिलेबस आपको मिलेगा। आज एक चीज़ हम बताएंगे, आप सभी लोग इसकी पूरे वीक प्रैक्टिस करना और प्रैक्टिस करने के बाद में नेक्स्ट वीक हमको इसकी रिपोर्ट सबमिट करना। सभी लोग क्या हुआ है इसके थ्रू, क्योंकि अभी जब हम लोग फर्स्ट स्टेज में होते हैं तो किसी तरह की कोई एंट्री एग्जिट स्टॉप लॉस के ऊपर डिस्कशन करते नहीं है। फिर भी आप लोग एक काम करना कि ट्रेड एग्जीक्यूट मत करना, जस्ट हमें ये बताना कि ये जो चीज़ अभी हम आज के दिन आपको बताएंगे ये कितना आपने प्रैक्टिस किया और क्या इसका रिजल्ट निकला है। फिर इसको और ज़्यादा अच्छे से हम लोग आगे की तरफ लेकर के चलेंगे ना, और इसको थोड़ा सा डेवलप करने की कोशिश करेंगे। देखिए, कोई भी strategy जब हम लोग काम करते हैं इसके ऊपर तो दो टाइम फ्रेम, क्योंकि मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस का आपने नाम सुना होगा, कई लोग five, fifteen, thirty, one hour, one day, monthly, इस सभी तरह के टाइम फ्रेम्स को देखते होंगे। वीक आप वन मिनट के टाइम फ्रेम पर भी देख लो, जो स्कैल्पर्स होते हैं कई तरह के टाइम फ्रेम। जब आप काम करोगे ना तो मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस का ये मतलब नहीं कि आप दस पांच तरह के टाइम फ्रेम्स को देख रहे हो। एक होगा आपका हायर टाइम फ्रेम, दूसरा होगा लोअर टाइम फ्रेम। कोई भी सिस्टम, कोई भी strategy हम आपको बताएंगे तो उसमें ये दो टाइम फ्रेम्स ही यूज किए जाएंगे। बात आती है हायर टाइम फ्रेम की। आज का जो सिस्टम है इसके अंदर हायर टाइम फ्रेम का जो अपना मीनिंग है वो है वन आवर का, और लोअर टाइम फ्रेम हमेशा की तरह हम लोग फाइव मिनट्स ही लेकर के चलेंगे। ये दो टाइम फ्रेम हो गए ना। Volume बेस्ड strategy है ये अपनी आज की। Strategy नहीं बोलेंगे, देखिए ये strategy वगैरह नहीं है, ये पूरा एक आप समझ सकते हो सिस्टम है। Strategy का मतलब कि देखिए यहाँ से मार्केट मेरी अपसाइड की तरफ गई, एक ये मूविंग एवरेज बना और एक इस तरह से मूविंग एवरेज बना, ये क्रॉस ओवर हो गया। अब यहाँ से आप बाई कर दो, सेल कर दो, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स इसके थ्रू लेकर के काम कर लो, बॉलिंजर बैंड, तो ये सब हम लोग नहीं कर रहे हैं, ये कोई strategy नहीं है। Strategy से अच्छा अगर हम इसको बोलें तो ये एक सिस्टम है। ये जो सिस्टम आपको बता रहे हैं ना, एक एक करके जब आप इसकी प्रैक्टिस करते चले जाओगे तो आप खुद ब खुद अपने सिस्टम्स डेवलप करते चले जाओगे। तो strategy मत समझना इसको, ये एक सिस्टम है, प्रैक्टिस करना है इसकी बस। ट्रेड एग्जीक्यूशन तो भी बहुत दूर है, कोई लेना देना नहीं है ट्रेड एग्जीक्यूशन का इससे। यहाँ पर जो मेन काम हमारा रहेगा वो वॉल्यूम्स का रहेगा। वन आवर के टाइम फ्रेम पर सबसे पहले आएंगे और हमें चाहिए हायर टाइम फ्रेम का सपोर्ट और रेजिस्टेंस। हायर टाइम फ्रेम के सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस लेवल्स हमको चाहिए। सेकंड, अब हम चलेंगे लोअर टाइम फ्रेम पर। हायर टाइम फ्रेम के सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करने के बाद में रीडिंग भी बचती है कि प्राइसेस के मूवमेंट्स क्या हैं। ऐसा भी होता है कि कभी-कभी हम तो ये लेवल्स ड्रॉ कर ले रहे हैं, ये मेरे लेवल्स हैं, और दूसरा एक लेवल होता है, ये मेरा लेवल और मार्केट लेवल ये क्या है, ये कौन सी बात हुई, ये सब क्या है? This is my your market level, ये क्या होता है? इसको थोड़ा सा समझिए। बहुत बार क्या होगा, आशुतोष ने क्या किया है, जो भी सिस्टम्स हम बता रहे हैं उसके थ्रू वो मार्किंग कर ले रहे हैं। यहाँ पर मार्किंग की जाएगी या कोई भी फॉर्मेशन, जस्ट जस्ट इमेजिन कि हमने बता दिया है आपको, दो पैरेलल कैंडल फाइंड कीजिए, बिल्कुल पैरेलल कैंडल्स होंगी। आप एक काम करो, इसका हाई मार्क करो और यहाँ पर देखो कि मार्केट इस लेवल पर आकर के क्या कर रही है, कितनी अच्छी तरह से ये सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस के रूप में वर्क कर रहे हैं, या फिर सपोर्ट कितनी अच्छी तरह से लिए जा रहे हैं। ये हमने बता दिया। अच्छा, पैरेलल कैंडल से हमको मिल गई, हमने मार्किंग भी कर ली। मार्केट तो यहाँ पर आई लेकिन ये तो काम ही नहीं की, अब क्या करें, इसको तो काम करना चाहिए था। ये जो लेवल आपने ड्रॉ की ये आपके लेवल्स हैं, दिस इज माई लेवल्स, ये आशुतोष के लेवल्स हैं। बट आशुतोष ने जब इन लेवल्स को ड्रॉ किया तो मार्केट का बिहेवियर नहीं देखा कि इस लेवल पर मार्केट के बिहेवियर्स क्या हो रहे हैं। कल हमने आपको एक चीज बताई थी, कोई भी लेवल जब हम आइडेंटिफाई करते हैं तो यही सोचकर कर रहे हैं कि इन फ्यूचर मार्केट उस लेवल पर रिएक्ट कर सकती है, यही तो कर रहे हैं ना। अगर मार्केट किसी लेवल पर फ्यूचर में रिएक्ट करेगी तो हमें उसका कंफर्मेशन लेना होगा पास्ट से कि पास्ट में उन लेवल्स ने कितना अच्छा वर्क किया है। अब आशुतोष ने जो लेवल्स यहाँ पर ड्रॉ किए हैं मार्केट प्रीवियस समय में, मतलब पास्ट डाटा वहाँ पर बिल्कुल भी रिएक्ट करता हुआ नजर नहीं आ रहा है, बट फिर भी उसने ड्रॉ कर लिए हैं और मार्केट यहाँ पर बिल्कुल रिएक्ट नहीं कर रही है। अब इनको फॉर्मेशंस तो यहाँ पर मिल गई, बट इन फॉर्मेशंस ने ट्रैप कर लिया आपको। हमारे लिए ये फॉर्मेशन, हमने जो फॉर्मेशन बताई है उसके अकॉर्डिंग टेक्निकली सही होने के बावजूद भी इनकी पोजीशनिंग सही नहीं, इस वजह से हम इन फॉर्मेशंस को इनवैलिड मानेंगे। फॉर्मेशन वही सही है जो आपको सही जगह पर लेकर के जाए, अदरवाइज वो इनवैलिड है। इस चीज को अपने मन में, अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा शुरुआत से, अभी से। ये तो जस्ट स्टार्टिंग है अपनी। फॉर्मेशंस आर जस्ट टूल्स, मदद करते हैं एक लेवल तक पहुँचने में, पहुँचाने में। वो जगह गलत भी हो सकती है और सही भी हो सकती है। ये हमारा काम है देखने का कि क्या हम सही जगह पर हैं। ऐसा नहीं कि उसने ले जाकर के तो हमें छोड़ दिया, वहाँ पर हम रियल मनी के साथ ट्रेड भी करने लगा, अब मेरे स्टॉप लॉसेस हो रहे हैं, अब क्या करें। इस कंडीशन तक पहुँचने से पहले आप इस पॉइंट को अगर समझ जाओगे ना तो बहुत हेल्प आपको मिलेगी आगे चल। तो इसीलिए फर्स्ट पॉइंट पे ये जो सेकंड पॉइंट हमने लिखा है यहाँ पर, आफ्टर हाई टाइम फ्रेम की मार्किंग की जरूरत पड़ेगी यहाँ पर आपको रीडिंग की, रीड करना पड़ेगा हम लोगों को। इसके बाद में आता है आपका थर्ड नंबर, इसके बाद में लोअर टाइम फ्रेम आया। अब आती है बारी लोअर टाइम फ्रेम्स की। लोअर टाइम फ्रेम का मतलब होगा आपका, एक बात हम आप लोगों को बोलते रहे अभी से, क्योंकि शुरुआत करने से पहले हमने बोल दिया कि अभी हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं करेंगे, बिल्कुल भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया जाएगा। फिर ये एंट्री एग्जिट स्टॉप लॉस बताने के पीछे के रीजंस क्या हैं, हम अभी जो हम आपको चीजें बताएँगे उससे जस्ट कोरिलेट करना। जस्ट इमेजिन ये आपका हायर टाइम फ्रेम का लेवल है जो कि आप आवरली टाइम फ्रेम पर निकालोगे, हायर टाइम फ्रेम का लेवल है। अभी जो फॉर्मेशन हम बोलेंगे Volume से, उसके उस फॉर्मेशन से आप इस हायर टाइम फ्रेम के लेवल तक पहुँच जाओगे।
इसके बाद में क्या करना है, अब हम जब बात करें लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्री एग्जिट स्टॉप लॉस की, तो आपको ये देखना है अभी तक जो आप लोग यूज करते आए हो बेरिश फॉर्मेशंस या फिर बुलिश फॉर्मेशंस, ये गूगल पर जाना और सर्च करना types of bearish formation, bullish formations क्या होती हैं और कितने तरह की ये होती हैं, किस तरह से इसका यूज किया जाता है। लास्ट वाले क्वेश्चंस को हटा देना, किस तरह से इसका यूज किया जाता है। सिर्फ आप ये देखना कि बुलिश और बेरिश फॉर्मेशंस होती कौन कौन सी हैं। बहुत सारी फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी, hanging man, morning star, evening star, और जो सबसे कॉमन यूज होती है पिन बार, मदर कैंडल, है ना, और इंगल्फिंग कैंडल। ये आपकी बुलिश और बेरिश फॉर्मेशंस होती हैं। पढ़ना इसके बारे में। अभी हम चाहते हैं कि आप जितना हो सकता है ना खुद को एक्सप्लोर करने की कोशिश करो। हम क्या करेंगे कि मेरा काम यह है कि इतनी सारी इंफॉर्मेशन ना देकर के आपको कुछ स्पेसिफिक चीजें दी जाएं जिसके ऊपर आप प्रैक्टिस करो। लेकिन अभी एक ही पॉइंट में बांधने से अच्छा पहले आपको थोड़ा सा हम खोलें, जितना हो सके मार्केट में देखो, सर्च करो क्या हो रहा है, किस तरह से लोग काम करें, कैसे आप काम कर रहे थे, थोड़ा सा ये चीजें सर्वाइव करने की कोशिश करो, उसको डेवलप करो। बुलिश फॉर्मेशन, बेरिश फॉर्मेशन हो रही हैं। हायर टाइम फ्रेम का ये जो लेवल हम बताएंगे ना, यहाँ पर आप देखना उस bullish formation. Types of formations में हम मान करके चल रहे हैं, उसमें से एक फॉर्मेशन जो अपने पास है वो है मदर कैंडल। ये मदर कैंडल जस्ट एग्जांपल है अपना। मदर कैंडल की जगह पर अभी जितनी भी चीजें भी हमने बताई, जितनी फॉर्मेशंस के हमने नाम ली, hanging man, evening, morning, grave stain, अच्छा ये डोजी वगैरह, ये तो टाइप ऑफ कैंडल्स हो गई आपकी। आपका मदर कैंडल और इंगल्फिंग कैंडल। मदर कैंडल की जगह पर जब आप अपनी इंफॉर्मेशन पर आओगे, यहाँ इस वाली जगह पर आओ जाओगे, तो जितनी भी टाइप की कैंडल्स है, बुलिश बेरिश कैंडल्स है, उन, उन सबको आपको देखना है। उसमें से एक एग्जांपल अभी हम लेंगे मदर कैंडल का। हायर टाइम फ्रेम पर आप अपना ये लेवल निकालोगे, निकालने के बाद में यहाँ पर आपको देखना है, क्योंकि हम मदर कैंडल का एग्जांपल ले रहे हैं तो यहाँ पर आप देखोगे मदर कैंडल। अच्छा, मदर कैंडल अक्सर हम मदर कैंडल का ही यूज क्यों कर रहे हैं, एग्जाम्पल भी जब हमें देना होता है तो हम मदर कैंडल पर ही आते हैं। ऐसा क्यों होता है ना, मदर कैंडल ना बहुत अच्छी तरह से काम करती है, बहुत अच्छी तरह से काम करेगी। मार्केट में जिस तरह से बताया जाता है ना कि ये मदर कैंडल आपकी बुलिश है, ये मदर कैंडल आपकी बेरिश है, एक्चुअली बुलिश और बेरिश मदर कैंडल अगर हमसे आप पूछोगे, सभी का अपना अपना पर्सपेक्टिव होता है, तो मार्केट में जो चीज़ बताई जा रही है उसे जस्ट डिफरेंट, बिल्कुल अपोजिट है। और इसी मदर कैंडल में जब हम वॉल्यूम्स को ऐड कर देंगे ना आपके लिए, तो ये और अच्छी तरह से वर्क करेगी। लेकिन अभी हमने बताया ना, हम आपको बांधेंगे नहीं, अभी जो भी है गलत सही आप सारी चीजें एक्सप्लेन करो, इसके अंदर खुद एक्सप्लोर करो, फिर हम आपको एक ओरिजिनल, एक रियल मदर कैंडल के बारे में बताएंगे, आप उसको अप्लाई करना और फिर बताना दोनों में फर्क क्या था, ठीक है ना। अभी आपको देखना यह है कि आपका ये हायर टाइम फ्रेम का जो लेवल है, इसके ऊपर कोई फॉर्मेशन फॉर्म हो रही है या फिर इस लेवल के नीचे कोई फॉर्मेशन बन रही है। प्राइस जैसे ही इस लेवल के नीचे आपका क्लोजिंग मारेगा, आप यहाँ पर एंटर करोगे, ये वाली जो जगह होगी ये आपकी एंट्री का पॉइंट बनेगा।
और एंट्री करने से पहले जो आपका लास्ट स्विंग होगा, लास्ट स्विंग लेवल आपका बनेगा स्टॉप लॉस। समझ रहे हैं ना सारी चीजें? अगर हमें शॉर्ट मारना है तो देखना है बियरिश फॉर्मेशंस, बियरिश फॉर्मेशन ही फाइंड होंगी और उन बियरिश फॉर्मेशंस का डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग करने के बाद में ही हम एंट्री भी करेंगे यहाँ पर। इसके अलावा अगर मार्केट कहीं जा रही है तो जाने दीजिए, हमें उसे लेना देना नहीं, कुछ लेना देना नहीं, हटाइए। ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेंगी। समझ पा रहे हैं ना हम क्या बोल रहे हैं, क्या समझाना क्या चाह रहे हैं। हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग होगी आपकी, इसकी हायर टाइम फ्रेम पर मार्किंग होगी, फिर आप रीडिंग करोगे, फिर लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के अपनी इन सारी फॉर्मेशंस को देखोगे। फॉर्मेशंस देखने के बाद में अब हमें चाहिए एंट्री एग्जिट स्टॉप लॉस। जब एंट्री करने की बारी होगी तो बुलिश बेरिश फॉर्मेशन हमें देखनी। उसी में से एक एग्जांपल लेकर के हमने आपको मदर कैंडल बता दिया। अब इसमें और सारी कितनी भी फॉर्मेशन हो सकती है, पिन बार हो सकती हैं। देखो आप bullish pin bar, bearish pin bar, ये सब खुद देखिए। हम इसका यूज नहीं करने वाले हैं। जो फॉर्मेशन है ना बुलिश, जितना भी हमने नाम लिया, इसमें से एक भी फॉर्मेशन का यूज हम नहीं करेंगे, सब डिफरेंट है। जैसे भी हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे सब डिफरेंट है। अभी इसको एक्सप्लोर करो, आप खुद एक्सप्लोर करो, खुद को ये मौका दो, चांस दो। जब वॉल्यूम्स भी हमें देखनी है तो देखिए Volume सब कैसे देखेंगे इसमें। अब यहाँ पर हम लोग Volume का स्ट्रक्चर एक बार ड्रॉ कर लेते हैं कि वो Volume होंगी कैसी। इसकी अपनी अलग एक साइकोलॉजी है। ये जो Volume स्ट्रक्चर है, ये बेस अपना है, नॉर्मल चलने दीजिए, कैसी भी मार्केट हो रही है उसको जाने दीजिए, कैसी भी मार्केट उसको जाने दीजिए, होने दीजिए। आपको देखना है यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे एक बुलिश कैंडल, एक बुलिश कैंडल। इस बुलिश कैंडल के बाद में फिर आप देखना बियर्स की ये कैंडल। अब इनका फर्क क्या होगा दोनों का, प्रीवियस कैंडल से ऊपर, मतलब प्रीवियस कैंडल से ज्यादा इसकी Volume होनी, एक बुलिश कैंडल और एक बियरिश। बेरिश कैंडल की Volume मेरी फर्स्ट कैंडल से ज्यादा होगी। इसके बाद में फिर से आपको देखना है सॉरी बियरिश कैंडल। अब ये जो थर्ड वाली अपनी कैंडल है बियरिश कैंडल, इसकी भी Volume हमारी फर्स्ट वाली से ज्यादा ही होगी, सेकंड वाली से ज्यादा नहीं भी है तो चल जाएगी, बट फर्स्ट वाली जो हमारी Volume है इससे ज्यादा होनी चाहिए। और जो थर्ड वाली मेरी Volume है ये बुलिश भी हो सकती है और बियरिश भी हो सकती है। फर्स्ट हम यहाँ पर रूल लिखते हैं, नंबर वन, फर्स्ट कैंडल मेरी बुलिश, फर्स्ट कैंडल मेरी बुलिश कैंडल, सेकंड कैंडल मेरी जस्ट अपोजिट। अब अगर फर्स्ट वाली मेरी बियरिश है तो सेकंड वाली मेरी जस्ट अपोजिट हो जाएगी, बुलिश कैंडल हो जाएगी। और अगर फर्स्ट वाली कैंडल मेरी बुलिश है तो सेकंड वाली कैंडल मेरी बेरिश हो जाएगी, जस्ट अपोजिट होगा। यहाँ पर शुरुआत हम जो कर रहे हैं वो बुलिश कैंडल से है, तो सेकंड मेरी बियरिश कैंडल है। Volume को ही देख रहे हैं अभी यहाँ पर हम लोग, इस प्राइस को देख ही नहीं रहे हैं, सिर्फ वॉल्यूम्स को देख रहे हैं। तो second candle third candle greater than first candle, समझ में आ रहा है ना, कुछ कॉम्प्लिकेट नहीं ज्यादा। फर्स्ट जो थर्ड वाली मेरी कैंडल ये फर्स्ट वाली कैंडल से ग्रेट, ग्रेटर होनी चाहिए।
अब अगर ये ऊपर भी निकल ले तो जाने दिए, हम उसको लेकर के चलेंगे। और थर्ड वाली कैंडल मेरी बुलिश भी हो सकती है और बेयरिश भी हो सकती है। फोर्थ नंबर आपका रूल है, बुलिश भी हो सकती है। और स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका सभी लोग, ये जितनी भी हमने चीज़ें लिखी ना इनका सबका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अभी चार्ट पर चलेंगे हम लोग, दो मिनट का समय है, दो मिनट के बाद में एक सेशन हम लोग और करेंगे। जैसे ही ये सेशन खत्म हो जाएगा सभी लोग जल्दी से रिज्वाइन कर लीजिएगा सेम लिंक से। अभी दो मिनट है अपने पास, इसको थोड़ा सा और डिफाइन करते हैं। इससे पहले की जो रिकॉर्डिंग्स आपने देखी हैं, ये कल के क्लास की रिकॉर्डिंग्स थी शाम की। फर्स्ट दो फेजेस में क्लासेस हुई थी, दो पार्ट्स में। फर्स्ट पार्ट की तो रिकॉर्डिंग हो गई थी, बट सेकंड पार्ट में रिकॉर्डिंग ऑन करना हम भूल गए, तो वो मिस हो गई। जो अपनी सेकंड क्लास हुई थी, सेकंड वाला जो पार्ट था वो मिस हो गया। तो उस सेकंड पार्ट में हमने क्या किया था, जो भी अभी हमने ड्राइंग्स के थ्रू आपको और डिजिट्स के थ्रू जो सारी चीज़ें समझाई थी, अभी चार्ट के ऊपर जा करके हमने वो सारे पॉइंट्स क्लियर किए थे, समझाए थे, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, क्या एंट्री रहेगा और क्या टारगेट्स रहेगा। तो उसको वापस से अभी हम करेंगे। और कल की क्लास में जो स्टॉक के ऊपर हमने एग्जाम्पल दिया था, सेम स्टॉक के ऊपर अभी भी एग्जाम्पल देने की कोशिश करेंगे। देखिए टेस्ला को हमने एग्जाम्पलेट करने की कोशिश की थी, टेस्ला के ऊपर हमने एग्जाम्पल दिया था, वन आवर का टाइम फ्रेम रहेगा, वॉल्यूम्स के ऊपर फोकस कीजिएगा। हमने कौन से रूल्स आपको बताए थे? फर्स्ट वाली volume एक नॉर्मल volume, ये बुलिश भी हो सकती है बेरिश भी हो सकती है, बट इसके बाद जो volume बनेगी इसकी जस्ट अपोजिट होगी मेरी और volume ज़्यादा होगी। जैसे कि क्या होता है, यहाँ पर जितने भी बायर्स या फिर सेलर्स एक्ट हुए हैं उससे ज़्यादा नेक्स्ट कैंडल में प्राइस यहाँ से जंप मारने की कोशिश की है अपोजिट साइड में, बायर या फिर सेलर। प्राइस ने अगर बुलिश मूवमेंट दिखाया फर्स्ट कैंडल में तो सेकंड कैंडल हमारी बेरिश होगी, यहाँ मतलब बुल्स को यहाँ पर डाउन करने की कोशिश की गई हैवी volume के साथ, नॉट अ लो volume, ज़्यादा volume के साथ प्राइस को, वॉल्यूम्स को अपसाइड की तरफ ले जाने की कोशिश की गई। और इसके बाद में जो थर्ड कैंडल हमारी बन रही है इसमें भी फर्स्ट से ज़्यादा की volume है। तो यहाँ पर कौन से स्ट्रक्चर में फाइंड किया, वन टू थ्री, इन तीनों ही कैंडल्स का जो पूरा स्ट्रक्चर होगा प्राइस के माध्यम से हम जस्ट इसका हाई और लो मार्क करेंगे। यहाँ पर देखिए हाई और लो, और उसके बाद में हमें देखना ये होगा कि जो दोनों लेवल्स, दोनों रेंजेस हमारी बनी हैं, यही रेंज आपकी एक सपोर्ट या फिर एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेंगे। अब क्योंकि वो क्लास रिकॉर्डिंग्स थी तो क्लास रिकॉर्डिंग में हमने साफ मना कर रखा है कि ट्रेड एग्जीक्यूशन अभी नहीं होगा, क्योंकि ये शुरुआत की क्लासेस हैं। ट्रेड एग्जीक्यूशन के ऊपर अगर हम जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें हमारी पीछे छूट जाती हैं, क्योंकि जब ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं ना तो वहाँ पर प्रॉफिट लॉस ये सब काउंट होने लगता है, क्वांटिटीज़। हम नहीं चाहते हैं कि प्रॉफिट लॉस को काउंट करने बैठो और जो मेन चीज़ें हैं वो छूटें। तो इस चीज़ की साफ हिदायत हम क्लास में दे देते हैं। अब यहाँ पर भी जो चीज़ आपको करनी है, जैसे अब एंट्री लेनी है तो हमें कहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। देखिए टेस्ला को हमने कल की क्लास में एग्जांपल दिया था इस चार्ट के ऊपर, तो वॉल्यूम्स के थ्रू ये कैंडल्स हमारी निकल आई। अब वॉल्यूम्स का हम ऑफ कर देंगे।
यहाँ पर प्राइस अगर हमारे लेवल के ऊपर होगा, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, प्राइस अगर मेरे लेवल के ऊपर है, सपोर्ट्स पर है, तो यहाँ से हमें बाइंग करनी होगी। और जितनी भी फॉर्मेशंस हमने आपसे बोली हैं बुलिश फॉर्मेशंस, अगर प्राइस आपका सपोर्ट के ऊपर है तो आप बुलिश फॉर्मेशंस के ब्रेकआउट का वेट करोगे अप साइड की तरफ। प्राइस अगर डाउन साइड की तरफ है, यहाँ पर है, मतलब 843.37 के नीचे है, तो बेरिश फॉर्मेशंस के डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट करने की कोशिश करोगे, उसके क्लोजिंग करने की कोशिश करोगे। अगर प्राइस क्लोज हो जाएगा तो वहां पर हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अगर प्राइस मेरा 887.30 के अंदर है तो हम वेट करेंगे कि प्राइस हमारा हमारे लेवल पर आए और यहाँ पर बेरिश फॉर्मेशंस के फॉर्म होने का वेट करेंगे और उसके नीचे क्लोजिंग का वेट करेंगे। क्लियर है? और ये होगा मेरा सपोर्ट पॉइंट। प्राइस अगर मेरे सपोर्ट पर है तो यहाँ पे जिस तरह से इस जगह पर हमने बुलिश फॉर्मेशंस का वेट किया था, यहाँ पर भी हम बुलिश फॉर्मेशन का वेट करेंगे। जैसे यहाँ पर बेरिश फॉर्मेशंस का वेट किया था, वैसे ही यहाँ पर भी हम बेरिश फॉर्मेशंस का वेट करेंगे। क्लियर? एंट्रीज के लिए हम इन्हीं फॉर्मेशंस का यूज़ करेंगे। अगर शॉर्ट करना है तो बेरिश फॉर्मेशंस। और अब हम आ जाएंगे अपनी इन फॉर्मेशंस के बनने के बाद, मतलब 8 बजे के बाद के जो मूवमेंट्स हुए हैं 21, यहाँ पर आइए आप। प्राइस जब हमारा हमारे इस लेवल से टकराया है 8 बजे के बाद, देखिए कहाँ पर हुआ है, 8 बजे की कैंडल के क्लोज हो जाने के बाद प्राइस अगेन यहाँ पर मेरा गया। अब यहाँ पर देखिए अगर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, कल ये चार्ट चल रहे थे, इस चीज़ का हमें बहुत अफसोस लगा कि क्लास चल रही है और वहाँ पर हम रिकॉर्डिंग्स ऑन करना भूल गए, क्योंकि कल जब ये क्लास चली तो बहुत सारी चीज़ें हमने उसमें बताई थी। अब हम वापस जब हम उसको याद करें तो याद नहीं आती हैं, वो फ्लो में कई सारी चीज़ें निकलती हैं। लेकिन हम कोशिश अपनी पूरी कर रहे हैं कि जो जो पॉइंट्स हमने क्लास में लिए थे, क्लास में कवर किए थे, सेम पॉइंट्स हम यहाँ पर आपको बताएं। यहाँ पर अब लाइव क्लास जब चल रही होती है, जब मार्केट चल रही होती है, उस वक्त जब हम क्लास बता कुछ बता रहे होते हैं तो ये सब कैंडल्स बनी नहीं होती है, तो हमें भी नहीं मालूम था कि ये बनेगी या नहीं बनेगी। लेकिन जब सेटअप रनिंग मार्केट रहती है तो सेटअप समझाने में बहुत अच्छा भी लगता है और समझने में भी थोड़ा सा बिलीव आता है। कल की जब क्लास चल रही थी तो यहाँ पर ये कैंडल्स वगैरह फॉर्म हो रही थी। अब देखिए क्या हो रहा है कि जैसे ही प्राइस हमारा हमारे इस लेवल से टच हुआ, इसके अंदर एक मदर कैंडल फॉर्म हो गई। मदर कैंडल के बन जाने के बाद यहाँ पर इस जगह के नीचे जैसे ही प्राइस ने क्लोजिंग की है, जैसे ही प्राइस ने क्लोज किया, प्राइस में देखिए हम लोगों को एक शॉर्ट एंट्री यहाँ, यहाँ पर लेनी है। रिट्रेसमेंट पर भी आप ले सकते हो और एग्रेसिव अगर आप हो तो क्लोजिंग करने के साथ में सीधे से आप एंट्री ले सकते हो। बट हाँ, ये देखना है कि स्टॉप लॉस के जो बीच की दूरी है ना, ये ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जो भी स्टॉप लॉस आपका बनेगा, ये बहुत बड़ा अगर स्टॉप लॉस है तो टारगेट्स आपका उतना ही बड़ा हो जाएगा। तो टारगेट हमको मिल सके लॉजिकली उतना बड़ा स्टॉप लॉस लगाना है। यहाँ पर हमने क्या किया, अपना एंट्री लेने से पहले का जो स्विंग है हमारा, इस स्विंग के ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया।
और जो टारगेट प्राइस रहेगा मेरा, टारगेट लेवल, वो ये वाला पॉइंट 843.37 ये मेरा टारगेट लेवल होगा। टेक्निकली अगर देखते हो टारगेट्स हमने ये बताया है, और अगर मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग आप पाओगे तो एक रुपये का अगर आपका स्टॉप लॉस होगा तो कम से कम तीन रुपये का आप अपना टारगेट लेकर के चलोगे कि अगर एक रुपये का स्टॉप लॉस आया तो हम तीन रुपये के स्टॉप लॉस लेंगे। दस रुपये का अगर मेरा रिस्क है तो हम तीस रुपये का प्रॉफिट यहाँ पर बुक कर, बुक करेंगे, इतना मान करके। जहाँ पर आपको इस तरह का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो मिलेगा, वन रेशियो टू भी कम नहीं है। आप चाहो तो वन रेशियो टू को भी अगर आपने आगे की तरफ बढ़ाया तो 50% ट्रेड एक्यूरेसी के साथ भी आप वन रेशियो टू में बहुत अच्छी तरह से प्रॉफिटेबल हो जाओगे। लेकिन वन रेशियो थ्री के ऊपर फोकस करिए, थ्री मिल रहा है, जिस भी ट्रेड की अपॉर्चुनिटी आपको वन रेशियो थ्री की मिल रही है वहां पर जाइए और वो ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए। तो ये तो बात हुई टेस्ला। अब यहाँ पर जैसे प्राइस में अपनी रेंज के अंदर है तो, तो हमको बहुत अच्छा टेक्निकली सपोर्ट मिल जाएगा कि यहाँ से अगर हमें शॉर्ट करना है तो ये सपोर्ट, और यहाँ से अगर बाई करना है तो ये मेरे टारगेट लेवल्स, और अब से डाउन साइड की तरफ अगर हमें शॉर्ट करना है तो ये वाले मेरे टारगेट लेवल्स हो जाएंगे। अब बात यह आती है कि टेक्निकली चलिए रेंज के अंदर स्टॉक है तो यहाँ पर हमें टारगेट्स मिल रहे हैं। अब अगर रेंज के बाहर कोई स्टॉक है तो हम क्या करेंगे, हम रेंज के बाहर के स्विंग्स देखेंगे। आप इसको वन आवर में भी देख सकते हो और लोअर टाइम फ्रेम पर भी देख सकते हो। जैसे वन आवर टाइम फ्रेम पर जब आप जाओगे तो यहाँ पर देखिए कुछ स्विंग्स आपको दिखेंगे, आप इन्हीं टारगेट्स ले सकते हो। 843 से प्राइस अगर नीचे गिरता है तो 827 यहाँ तक आप अपने टारगेट्स बुक कर सकते हो। और अगर प्राइस इसके अप साइड की तरफ ज़्यादा है तो ये वाले अप साइड में जो आपको स्विंग्स मिलेंगे यहाँ पर आप अपने टारगेट्स को बुक करोगे, ये वाले जो स्विंग पॉइंट्स हैं। ये तो तरीका हो गया टेक्निकली। टेक्निकली अगर नहीं करना है, आपको मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग करना है, तो अभी जैसा हमने बताया एक रुपये का स्टॉप लॉस, तीन रुपये का टारगेट लीजिए और ख़त्म करिए। जहां पर भी आ रहा है, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट, वॉच करते रहना है स्टॉक्स को, लेकिन ये चीज़ फिक्स करके रखनी कि वन रेशियो थ्री तक हमें कम से कम चाहिए। और इसके आगे की टेक्निक्स होंगी, वन रेशियो टू मिला तो कुछ क्वांटिटीज हमने कम कर दी और थ्री के साथ और क्वांटिटीज को होल्ड किया, ये फिर टेक्निक्स में आ जाएगा। लेकिन प्रैक्टिस करने के लिए हम मन में अपने यही मान करके चलेंगे कि तीन रुपये का टारगेट हम लेंगे अगर हमने एक रुपये का स्टॉप लॉस लगाया है तो। कोई भी और स्टॉक लेते हैं दूसरा, कोटक में देखिए ये वाली मार्किंग अपनी आ, शायद इसी फॉर्मेशन के थ्रू ही हमने मार्क किया था इसको, वन टू और थ्री, ठीक है। देखिए कोटक का ये एग्जाम्पल है। कोटक ने देखिए क्या किया है, यहाँ पर वॉल्यूम्स को देखिए सबसे पहले, यह है ना Volume, एक बुलिश बेरिश उससे ज़्यादा, और इसके बाद में जो भी हमारी Volume बन रही है बस ज़्यादा होनी चाहिए फर्स्ट वाली कैंडल से। तो यहाँ पर इन तीनों ही कैंडल्स का हमने लेवल मार्क किया। मार्कआउट करने के बाद में दस बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल का लो बारह बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई, ये मार्क्ड है। अब इसके बाद में हमें देखना, ये लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग चल रहे हैं, देखिए फिफ्थ ऑफ मई बनाना, ये पूरा सपोर्ट बना, मार्केट यहाँ से अप साइड की तरफ गई है और जब तक मार्केट यहाँ से गिरेगी नहीं डाउन साइड की तरफ, या फिर इस वाले लेवल को ब्रेक करके ऊपर नहीं चलेगी चली जाएगी, या फिर इसी वाले लेवल को ब्रेक करके नीचे नहीं चली जाएगी, तब तक हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। प्राइस हमारा हमारे लेवल में है, बीच में होने दीजिए, मेरे किसी काम का वो नहीं है, किसी भी काम का नहीं है। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, एक ये कैंडल बनी और इसके अंदर ही कई सारी कैंडल्स मेरी फॉर्म हो रही हैं। प्रैक्टिस कर रहे हो, प्रैक्टिशियर हो, एक तरह से स्ट्रगल कर रहे हो इसके अंदर, तो मदर कैंडल आपकी बहुत हेल्प करेगी। बस सही तरह से इसका यूज़ करना आना चाहिए। अब यहाँ पर भी देखिए, उतना आगे नहीं, लेकिन इस फॉर्मेशन में देखिए हमारे पास ये एक मदर कैंडल बनी है। अब प्राइस हमारा हमारी इस रेंज के अंदर है। यहाँ पर देखिए इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद में फिर उस दिन ये ऊपर नहीं जा पाई है, पूरे दिन ये नीचे ही रही है, मतलब रिट्रेसमेंट नहीं हुआ। अगर हमने अभी हमने कहा था ना कि एग्रेसिव अगर एंट्री आपको लेनी है तो प्राइस जैसे नीचे की दिशा में आपको लग रहा है कि यहाँ आ रहा है, वॉल्यूम्स भी आ रही हैं ठीक ठाक, तो आप यहाँ से अपना एक ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। बाकी फिर टेक्निकली आपका क्या एक्सपीरियंस क्या बोल रहा है, जैसे ये एक कैंडल है तो इस एक कैंडल का बहुत इंपॉर्टेंस होगा। फिलहाल आज का ये अपना टॉपिक नहीं है तो इसके ऊपर फोकस नहीं करेंगे। और कोई दूसरा स्टॉक, जैसे ये कोटक महिंद्रा बैंक का चार्ट है, कोई और स्टॉक लेते हैं, एक लास्ट एग्जाम्पल और लेंगे। ब्रिटानिया है, ब्रिटानिया में वॉल्यूम्स को देखें अगर तो थोड़ा कंसंट्रेट होकर किस चीज़ को देखिएगा। यहाँ पर देखिए आपको volume दिख रही होंगी, दस बजकर पंद्रह मिनट, दस ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट और बारह बजकर पंद्रह। पूरा स्ट्रक्चर लग रहा है ना हम लोगों को, जो चीज़ अभी हमने आपको बताई है सेम वैसा ही है। ये नॉर्मल volume, बट नेक्स्ट जो volume आएगी वो जस्ट अपोजिट होगी, फर्स्ट वाली से ज़्यादा होगी, सेकंड volume जो थर्ड वाली volume है फर्स्ट से ज़्यादा होगी, ग्रेटर देन फर्स्ट volume. अब इन तीनों ही कैंडल्स का हमें नहीं मालूम है कि प्राइस का क्या कैसा क्या मूवमेंट है, हम जस्ट मार्क करेंगे, जो भी हाईएस्ट हाई होगा, जो भी लोवेस्ट लो होगा, ये लोवेस्ट लो है और ये हाईएस्ट हाई। अब हमें देखिए काफ़ी अच्छा यहाँ पर वर्क किया है। अब ये वाले जो लेवल अपने बने हैं three four eight seven, three three two eight, ये लेवल मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेंगे। हम फिर से आपको बताएंगे, वेट करना है, प्राइस हमारे, हमारा हमारे लेवल पर आए, volume के साथ प्राइस को कैसे देखिए मर्ज कर रहे हैं हम लोग, किस तरह से volume हमारी हेल्प करता है। और ये बहुत छोटी छोटी टेक्निक्स हैं। अब इसको जब आगे और भी ज़्यादा एक्सप्लोर जब आप लोग करोगे, थोड़ा सा एक्सपीरियंस इसके अंदर होगा, अभी स्टॉक सिलेक्शन जब इसके अंदर आप ऐड कर दोगे, कब हमें trend कैसे आइडेंटिफाई करना है, जब इन सारी चीज़ों को ऐड करते चले जाओगे आप तो और ज़्यादा ही पावरफुल हो जाएगा। इसी तरह से हमारा हमेशा ये काम होना चाहिए कि किसी भी strategy से हम लोग काम करें, किसी भी सिस्टम से काम कर रहे हैं, उसको धीरे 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 इंप्रूव करना, क्योंकि मार्केट रोज़ चेंज होती है, रोज़ आपको नई मार्केट दिखेगी।
अब फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ जाइए। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, प्रॉपर एक यहाँ पर आपको एंट्री मिली है। ये वाला लेवल अपना सपोर्ट लेवल, प्राइस एक रेजिस्टेंस पर, ये दो हमने मार्क किए थे, लेकिन इसके बाद में देखिए प्राइस फिर हमारा हमारे लेवल पर आया नहीं है। हमने वेट किया, वेट किया, वेट किया, यहाँ पर मार्केट मेरे लेवल पर आई है। अब इसको थोड़ा सा जूम आउट करें, यहाँ पर देखिए क्या मार्केट ने क्या किया है। एक लेवल पर आ जाने के बाद में मार्केट हमारी सस्टेन हो गई है। फिर हमने कहा ना मदर कैंडल, ये नॉर्मल है, आपको दिख जाएगी। यहाँ पर देखिए हमने इस कैंडल को मार्क कर लिया। जैसे ही मार्केट हमारा हमारे इस लेवल के नीचे आएगा, हम रिट्रेसमेंट पर यहाँ पर अपनी एंट्री लेंगे। जो मेरा स्विंग होगा वो मेरा स्टॉप लॉस जाएगा, जो भी मेरा स्विंग पॉइंट है वो स्टॉप लॉस जाएगा। और यहाँ पर हम अपना रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के अकॉर्डिंग जो भी आपका रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो रहेगा, जैसे ही प्राइस double three two seven point one zero पर आया, यहाँ पर हमें अपनी फॉर्मेशंस देखने लगनी है। अब जैसे एक मदर कैंडल की फॉर्मेशन बनी यहाँ पर, जैसे ही प्राइस हमारा नीचे की दिशा में क्लोज करेगा, हम यहाँ पर अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। एग्रेसिवली भी हो सकता है और रिट्रेसमेंट पर भी हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब जब स्टॉप लॉस लगाने की बारी आएगी तो यहाँ पर जो सबसे सही स्टॉप लॉस बन रहा है आपका, इस एक कैंडल के ऊपर आप स्टॉप लॉस अपना लगा सकते हो। ये वाली जो कैंडल्स हैं इनके ऊपर आपका स्टॉप लॉस जाएगा। और जो टारगेट्स रहेंगे, अभी हमने बताया वन इशू थ्री तक टारगेट्स आपको बुक करने हैं। और स्टॉप लॉस जहां से भी, जहां पर भी आप रखोगे उसका जस्ट वन इशू थ्री लेना और चुपचाप मार्केट से बाहर निकल जाना है। मार्केट को जो करना है करने दीजिए। उसके बाद यहाँ पर नहीं लगता है प्राइस आपका, अगर स्टॉप लॉस आपको यहाँ पर लगना है, क्योंकि ये जो कैंडल्स जिस तरह से बनी हुई है यहाँ पर जो वॉल्यूम्स आई हैं, है ना, एक स्टॉप लॉस बन रहा है, लेकिन अब एग्जैक्ट आपको स्विंग पर लगाना है तो यहाँ पर भी आप लगा सकते हो। जो भी स्विंग है वहां पर अपना स्टॉप लॉस लगाओ और वन इशू थ्री लो और चुपचाप बाहर निकलो यहाँ से। ज़्यादा ग्रीडी बन करके बैठना नहीं है। कोई भी स्टॉक आपको ट्रेड करना हो, रेंज के अंदर है अगर तो रेंज के अंदर है, हमें मालूम है कि वहाँ पर अगर हमें टारगेट्स बुक करने हैं तो कैसे बुक करने हैं, और रेंज के बाहर है तो स्विंग पर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओ, थ्री मिले लेकर के बाहर निकल जाओ। लग रहा है नहीं थ्री दूर है, टू पर है प्राइस, तो टू पर कुछ क्वांटिटीज बुक कर दो, कुछ क्वांटिटीज होल्ड कर लो। थ्री पर जैसे ही प्राइस है वैसे वहाँ, वहाँ से अपना प्रॉफिट्स बुक करिए और वहाँ से बाहर निकलिए। सिंपल सा सिस्टम है, जितना इजी वे में हम आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, समझा रहे हैं, हमें नहीं लगता, क्योंकि हम भी इसी मार्केट के ही हैं। ये सारी चीज़ें आपको कोई भी नहीं बताएगा, पैसे ले करके भी लोग ये सब कुछ नहीं बताते हैं। जितना हो सके चैनल को सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को, चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आगे भी इसी तरह का सिस्टम और अच्छे अच्छे सिस्टम ऑप्शंस को लेकर के भी, इक्विटीज़ को लेकर के भी हम लेकर के आएंगे आपके लिए, और जितना हो सकेगा जेन्युइनली एक जेन्युइन नॉलेज आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। ये सब लाइव मार्केट की चीज़ें हैं, लाइव मार्केट की प्रूफ हुई चीज़ें हैं। आप इसका यूज़ करो, कोई भी डाउट रहता है, कोई भी क्वेश्चन होता है, हमें आप कमेंट बॉक्स में करो, ज़रूर उसका रिप्लाई हम करेंगे। ओके, सो आई होप कि ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, क्योंकि ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करके हमने बताया नहीं, बहुत सिंपल बहुत ईजी वे में बताया है।
कल की रिकॉर्डिंग मिस हो गई, अगर कल की रिकॉर्डिंग मिलती तो और ज़्यादा उससे हेल्प आपको मिलती। तो इसको तो अलग से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो ये दो पार्ट्स में वीडियो का फर्स्ट वाले में थोड़ी सी वॉइस क्वालिटी आपको अलग दिखेगी और इसकी वॉइस क्वालिटी अलग होगी, क्योंकि वो क्लास रिकॉर्डिंग थी और ये मेनली हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। Thank you and we will meet again.